हे गाईस वेलकम टो और चनल आज की स्वीडियो में अपन बात करने वाले कपिल सर्मा सो में काम करने वाले स्टार कास्ट की एज, इंकम और कार कलेक्शन के बारे में तो बने रही है हमारे साथ में और देखते रही है ये वीडियो नमबर वन पे हैं चंदन प्रभाकर उर्फ चंदू चायवाला चंदन प्रभाकर का जन्म 1981 को हुआ था अभी 2021 में वो 40 साल के हो चुके हैं बात कर लेते हैं उनकी इंकम के बारे में चंदन प्रभाकर कपिल सर्मा के पर एपिसोट का पास से 6 लाग रुपे चार्ज करते हैं इसी के साथ ही किसी भी लाइब सो में अब बात कर लेते हैं उनके कार कलेक्शन के बारे में तो नमबर वान पे है BMW 3 Series 320D जिसकी कीमत है 45 लाग रुपे नमबर टू पे है Hyundai SUV जिसकी कीमत है 20 लाग रुपे नमबर थ्री पे है वेगन आर जिसकी कीमत है 7 लाग रुपे नमबर टू पे सुगंदा मिस्रा वुर्फ टीचर विद्यावती सुगंदा का जन्म 23 मई 1988 को हुआ था अभी 2021 में 32 साल की हो चुकी है अब बात कर लेते हैं उनकी इंकम और कार कलेक्शन के बारे में दोस्तों आपको बता दे सुगंदा कबिल सर्मा के पर एपिसोट का 3 से 4 लाग रुपे चार्ज करती हैं इसी के साथ है ऐस था सिंगर काम करने के लिए 2 से 3 लाग रुपे चार्ज करती हैं किसी भी सू में as a anchor काम करने के लिए पर एपिसोड का एक लाक रुपे चारच करती है किसी भी मूवी में as a actor काम करने के लिए एक करोट रुपे चारच करती है और उनकी net worth about 10 करोट रुपे के करीब बताई जाती है अब बात कर लेते हैं उनके car collection के बारे में तो नमबर वन पे है BMW X6 जिसकी किमत है 1.6 करोड रुपेज नमबर थ्री पे है रोसेल राव उर्फ चिंगारी रोसेल राव का जन्म 25 नॉमबर 1988 को हुआ था अभी 2021 में 32 साल की हो चुकी है बात कर लेते हैं उनकी इंकम और कार कलेक्शन के बारे में दोस्तों आपको बता दे रोसेल राव पर एपिसोड का दीन से 4 लाक रुपे चार्ज करती है इसे के साथ ही एज एक्टर काम करने के लिए 1 लाक रुपे चार्ज करती है और उनकी नेट वर्थ अप्रॉक्स 30 करोड रुपे के करीब बताई जाती है अब बात कर लिए उनके कार कलेक्शन के बारे में तो नमबर वन पे है BMW 5 सिरीज जिसकी कीमत है 65 लाक रुपे नमबर 4 पे है सुनिल ग्रोवर फुर्फ डॉक्टर मसूर गुलाटी डॉक्टर मसूर गुलाटी का जन्म 3 अगस्ट 1977 को हुआ था अभी 2021 में 43 साल के हो चुके हैं अब बात कर लेते हैं उनकी इंकम और कार कलेक्शन के बारे में दोस्तों आपको बता दे सुनिल ग्रोवर पर एपिसोड का 10 से 15 लाक रुपे चार्ज करते हैं किसी के साथ ही किसी भी לाइव सो में इस अ कॉमेडायन काम करने के लिए 3 से 4 लाक रुपे करते हैं किसी मूवी में एकटर काम करने के लिए एक करोड रुपे चाज करते हैं और उनकी नेट वर्थ अप्रॉक्स 25 क्रोड रुपे के करीब बताई जाती है अब बात कर लिए तो उनके कार कालिक्षिन के बारे में तो नमबर वन पर है BMW X5 जिसकी कीमत है 42 लाक रुपे नमबर टू पर है BMW 520D जिसकी कीमत है 61 लाक रुपे नमबर थ्री पर है Range Rover जिसकी कीमत है 1.96 करोड रुपेज नमबर थ्री पर है Audi Q7 जिसकी कीमत है 70 लाक रुपे नमबर 5 पर राजिव ठाकूर as a various character राजिव ठाकूर का जन्म 7 अगस्ट 1981 को हुआ था अभी 2021 में वे 40 साल के हो चुके हैं अब बात कर लेते हैं उनकी income और car collection के बारे में दोस्तों आपको बता दे राजिव ठाकूर किसी भी एपीसोट का 3 से 4 लाक रुपे चार्ज करते हैं इसके साथी as a host काम करने के लिए पर एपिसोट का 1 से 2 लाक रुपे चार्ज करते हैं as a stand-up comedian किसी भी live show में काम करने का में 2 लाक रुपे चार्ज करते हैं और उनकी net worth अ दोस्तों आपको बता दे नौजोज सिंग सिद्धू का जन 20 अक्टूंबर 1963 को हुआ था अभी 2021 में 57 साल के हो चुके हैं अब बात कर लेते हैं उनकी इंकम और कार कलेक्शन के बारे में दोस्तों आपको बता दे नौजोज सिंग सिद्धू किसी भी टीवी सो के 2-3 लाग ग्राट पे हैं Ft Comet Classic जिसकी कीमत है 2 करूर रुपे नमबर टू पे लैक्सिस आरreक्स जिसकी कीमत है 6 करूर रूपे नमबर टू पे ओडी A4 जिसकी कीमत है 1970 को हुआ था अभी 2021 में वो 50 साल के हो चुके हैं अब बात कर लेते हैं उनकी income और car collection के बारे में दोस्तों आपको बता दे अली per episode का pass से 7 लाग रुपे चार्ज करते हैं इसे के साथ ही as a actor काम करने के लिए 1 करोल रुपे चार्ज करते हैं as a host काम करने के लिए per episode का 2 से 3 लाग रुपे चार्ज करते हैं और उनकी net worth अप्रोक्स 20 करोल रुपे के करीब बताई जाती हैं बात कर लेते हैं उनके car collection के बारे में नंबर वन पे है BMW 730 LD जिसके किम्मत है 1.37 करोल रुपीज नंबर एट पे है अर्चना पुरन सिंग दोस्तों आपको बता दे अर्चना पुरन सिंग का जन 26 September 1962 को हुआ था अभी 2021 में वे 58 साल की हो चुकी है अब बात कर लेती हैं उनकी income और car collection के बारे में दोस्तों आपको बता दे अर्चन पर एपिसोड का 10 लाग रुपे चार्ज करती हैं इसी के साथ ही किसी भी सो में as a judge काम करने के लिए 2 करोड रुपे चार्ज करती है और उनकी net worth अप्रॉक्स 30 करोड रुपे के करीब बताई जाती है अब बात कर लेते हैं उनके car collection के बारे में नंबर वन पर है muscle car जिसकी कीमत है 60 लाघ रुपे नंबर 2 पर है audit Q7 जिसकी कीमत है 70 लाग रुपे नंबर 3 पे जीप campus जिसकी कीमत है 25 लाए नंबर 4 पर है sucal की wagon R जिसकी कीमत है 7 लाक रुपे नमबर 9 पे है भारती सिंग और तितली यादव दोस्तो आपको बता दे भारती सिंग का जन 3 जुलाई 1984 को हुआ था अभी 2021 में 36 साल की हो चुकी है अब बात कर लेते हैं उनकी इंकम और कार कलेक्शन के बारे में दोस्तो आपको बता दे भारती सिंग पर एपिसोड का 6 से 7 लाग रुपे चार्ज करती हैं इसी के साथ ही as a host काम करने के लिए 2 से 3 लाग रुपे चार्ज करती हैं as a actress काम करने के लिए 1 करोड रुपे चार्ज करती हैं किसी भी live show में as a stand-up comedian काम करने के लिए 6 लाग रुपे चार्ज करती है और उनकी net worth आप्रोक्स 40 करोर रुपे के करीब बताई जाती है आप बात कर लेते हैं उनके car collection के बारे में नमबर वन पे Mercedes-Benz GLE 250D जिसके कीमत है 72 लाग रुपे नमबर टू पे Mercedes-Benz GLS 350D जिसकी कीमत है 88 लाग रुपे और नमबर थ्री पे है Audi Q5 जिसकी कीमत है 60 लाग रुपे नमबर फोर पे Swift Desire जिसकी कीमत है 7 लाग रुपे नमबर दस पे सुमोना चक्रवर्ती उर्फ भूरी दोस्तों आपको बता दे सुमोना चक्रवर्ती का जन्म 24 जून 1986 को हुआ था अभी 2021 में वे 34 साल की हो चुकी है बात कर लेते उनकी income और car collection के बारे में दोस्तों आपको बता दे सुमोना चक्रवर्ती पर अपिसोड का पास से 7 लाग रुपे चार्ज करती है इसी के साथ ही किसी भी movie में as a actress काम करने के लिए एक करोल रुपे चार्ज करती है और उनकी net worth अप्रोक्स 10 करोल रुपे के करीब बताई जाती है अब बात कर लेते उनके car collection के बारे में तो नमबर वन पे Mercedes Bench E220D जिसके कीमत है 64 लाग रुपे नमबर टू पे Hyundai Creta जिसके कीमत है 18 लाग रुपे नमबर 11 पे है किकु सारदा और बच्चा यादो दोस्तों आपको बता दे किकु सारदा का जन 14 फरवरी 1976 को हुआ था अभी 2021 में वे 45 साल के हो चुके है अब बात कर लेते हैं उनकी income और car collection के बारे में दोस्तों आपको बता दे किकु सारदा पर एपिसोड का 7 से 8 लाग रुपे चार्ज करते हैं इसी के साथ है किसी भी मूवी में as a actor काम करने के लिए 1 करोल रुपे चार्ज करते हैं किसी भी live show में as a stand-up comedian काम करने के लिए 2 से 3 लाग रुपे चार्ज करते हैं और उनकी नेट वर्थ अपरोक्स 15 करोल रुपे के करीब बताई जाती है अब बात करे लेते हैं उनकी कार कलेक्शन के बारे में नमबर वन पे है ओडी A8 जिसकी कीमत है 1.37 करोल रुपे नमबर टू पे है Mercedes-Benz GLE 250D जिसकी कीमत है 42 लाग रुपे नमबर थ्री पे है BMW X1 जिसकी कीमत है 42 लाग रुपे नमबर टोल पे है क्रशना अभी सेख उर्फ सपना दोस्तों आपको बता दे क्रशना अभी सेख का जन 30 मई 1983 को अधा अभी 2021 में 37 सल के हो चुके हैं अब बात कर लेते हैं उनकी income और car collection के बारे में दोस्तों आपको बता दे क्रशना अभी सेख पर एपिसोट का 6 से 8 लाग रुपे चार्ज करते हैं इसी के साथ ही किसी भी live show में काम करने के लिए 10 लाग रुपे चार्ज करते हैं अगे लिए 2 करोल रुपे चार्ज करते हैं और उनकी net worth अप्राउग्स 40 करोल रुपे के करीब बताई जाती है अब बात कर लेते हैं उनके car collection के बारे में नंबर 1 पे Audi Q5 जिसकी कीमत है 50 लाग रुपे नंबर 2 पे Audi A3 जिसकी कीमत है 52 लाग रुपे नमबर 3 पे है Campus SUV जिसकी कीमत है 22 लाग रुपे और नमबर 4 पे है मारूती वेगनार जिसकी कीमत है 7 लाग रुपे नमबर 13 पे है कपील सर्मा और कपू सर्मा दोस्तों आपको बता दे कपील सर्मा का जन्म 3 अपरेल 1981 को हुआ था अभी 2021 में वे 40 साल के हो चुके हैं अब बात कर लेते उनकी इंकम और कार कलिक्शन के बारे में दोस्तों आपको बता दे कपील सर्मा पर एपिसोड का 50 लाग रुपे चार्ज करते हैं इसी के साथ ही किसी भी इसी मूवी में एस एक्टर काम करने के लिए 10 करोल रुपे चार्ज करते हैं किसी भी सो में एस ए होस्ट काम करने के लिए 10 लाग रुपे चार्ज करते हैं और उनकी नेट वर्थ अपरोक्स 200 करोड रुपे के करीब बताए जाती है अब बात कर लेते हैं उनके car collection के बारे में तो number 1 पे Mercedes Benz S350D जिसकी कीमत है 1.36 करोड रुपे number 2 पे है Range Rover Evoque जिसकी कीमत है 360 लाक रुपे number 3 पे Ferrari जिसकी कीमत है 3 करोड रुपे number 4 पे है Bike Royal Infilt Bullet जिसकी कीमत है 1.37 लाक रुपे और number 5 पे है Again Bike Royal Infilt Thunderbird जिसकी कीमत है 2 लाक रुपे आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा यदि आप कपिल सर्मा सो के फैन है तो इस चैनल को कर दीजे सस्क्राइब और बने रहे हमारे साथ में और भी ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए थैंक्स फोर वाचिंग दिस वीडियो इंट्रेस्टिंग वीडियो